Z스 न पर क्यें दिखा लोंगर का मतलब होता है जोटा है अब देखो ये पैंस्ट्री छोटी है क्यी ये वालिए ये ये पैंसल क्या है छोटी और ये है बडी फिर देखो ये दो सीड़ी क्या है चोटी क्या और ये वाली बड़ी अब देखो इदेखो इदेखो ठावाद टिक तर लॉंगार आप तुमने ये पताना है कि इन दोनों ये जो ये हैं क्या पते हैं कि क्या है ये पते हैं ना लंबा वाला पता कौन सा है ये वाला चोटा वाला ये इन दोनों में कौन सा लंबा है ये वाल और ये वाला चोटा अब देखो टिक दो सोटा इसमें छोटे वाले मानना है टिक छोटा कौन से है ये वाला और इसमें छोटा ठीक है अब देखो दो चीजे हमारे बास एक दो ये पैंसिल है और एक ये पैंसिल है कौन से चोटी है ये वाली अब जो अब देखो एक पैन है और एक pencil है, इन दोनों में से कौन से चोटी है यह कैसे पता चलेगा, देखो इधर देखो, नाप के पता चलता है न, ऐसे में नाप दें हम अब देखो, कोई छोटा बड़ात लग रहा है इसमें कि दोनों बराबर लग रहे हैं बराबर है न दोनो अब देखो, longest, saltest, अब देखो, यह क्या है गाजर, गाजर है यह मिर्ची, फिर यह इससे चोटी मिर्ची और यह सबसे चोटी मिर्ची अब देखो, यह क्या है चमच, अब इसमें सबसे लंबे वाले चमच में हमने टिक मानना है अब सबसे लंबा इसमें यह क्या है मुंगरी मक्की सबसे लंबी वाली मक्की अब इसमें सबसे छोटी यह क्या है नहीं चाड़ी जो बुड़े लोगी लाठी वेरी गूल सबसे छोटी अब देखो इसमें है टॉलर का मतलब होता है लंबा और सॉल्टर का मतलब होता है छोटा अब देखो यह टॉल है और यह क्या है सॉल्ट फिर देखो यह आदमी बड़ा है और यह जो दूसरा वाला जो आदमी यह क्या है इससे छोटा अब देखो वो बोला है टिक दे टॉलर लंबे वाले पर टिक मानने है लंबा कौनसा इन दोनों में यह वाला इन दोनों में कौन सा fair डंबा की इन दोनों में छोटा क सब इसा उत्व से और यह सब से छोटा बेसे यह पौदे भी हैं अब ऑ अब देखो यहां पर यह दो बच्चे है ना इनकी चोटी है एक बच्चे की चोटी है और एक बच्चे की चोटी क्या है पतली पतली मोटी किस की चोटी है और इसकी क्या है पतली अब देखो यह उसले में घना किस्में है इसले में मोटा कौन सा है इस वाली में पतला तीर कौन सा है और इस वाली में पतली रसी वेरी गो ओके